वहिंकोटा बुंधी लोगसभाज शेत्रे से बीचेवे प्रत्याशी ओम विरला के लिए उज्जा मंत्री हीरालाल नागर ने जोड़ शोड़ से प्रचार अभियान की कमर कसलिये नागर ने अमने विधानसभा शेत्रे सांगोद में विधानसभा चुनाओं में मिली 26,000 मतों की जीत के आंकड़े के लोगसभा चुनाओं में डबल मारजिन जीत में तब्दील करने का दावा किया इस गो लेकर हमारे सेयोगी भवरेश चारंग के साथ एक्स्क्लूजिवली बात चीत में नागर ने कहा कि देश का मदाता परिपक्व हो चुका है और देश किसके हातों में सुरपचित है और कौन इस देश को विखसित भारत और विश्व गुरू बना सकता मदाता इस बा आतार परशार अभियान की कमान समाल रखी है नागर साब अब की बार चार सुपार का नारा लेकिन बीजेबी परतियाशी के सामने आपकी ही पार्टी में रहे एक परतियाशी आ गए हैं तो क्या कोई मुकाबला कड़ा हो गया है कोटा पुंदी में देखिए लोकसभा त्री बने जिस तरह से दस साल में मोदी जी ने चाहे हमारी देश की सीमाय सुरक्षित की हो आतंक वाद को समाप्त किया हो या फिर देश को मजबूति के साथ आगे बढ़ाया हो और विश्व में हमारा जो नाम हुआ है जो गौर हुआ है इन सब बातों को देख करके आहम आदमी केवल अभी यह देख रहा है कि हमें देश को आगे ले जाना है देश को अगर आने वाले 25 सालों में विक्षित राष्ट बनाना है विश्व गुरू बनाना है तो मोदी जी को पुने लाना होगा लेकिन का प्रतेशी लगातार कह रहे हैं कि और यह चुनोती दे रह है उसकी 500 पुराना सपना पूरा हुआ है और दुनिया और कांग्रेस के प्रतियासी कुछ भी कहें आम आदमी आम जनता बहिला गाओं में बेटी भी महिलाएं सो प्रतिशत महिलाएं बोर्ट देने के लिए मोदी जी को ततपर है वो चाहती है कि मोहिलाओं का जो मोदी जी हैं लड़े हैं लेकिन पहला चुनाओं मोदी जी का ब्रिष्टा चार को समाप्त करने के खिलाब जनता ने जन्मत दिया हुए इस बार दुगने इस्तर तक जाएगी और जिस तरह से मोदी जी के प्रति लोगों का रुजहान है आम लोग कहते हैं कि चलो वो विदान सभा क चुनाओं था पर इस बार तो जिनोंने विदान सभा में बोट नी दिये वो भी मद्दाता ये करा कि देखो वो बात अलग थी अब तो ये देश का चुनाओं इस बार तो मोदी जी को बुड़ देना है मेरा आखरी सवाल सर्थ लोग कह रहे हैं कि जीत हार किसी की भी हो लेकिन कंटेस्ट हो गया है नजदी की अंतर रहेगा हार जीत का देखे ये अपनी तरफ से कैसे लोग इसको परोस्त है देश का चुनाओं है और इसमें जनता इतनी समझदार है इतनी परिपक है हम लोग तंतर के इतने बड़े परिपक हो गए हमारे गाउं में रनने वाला मत्दाता भी कि उसको जानता है कि देश का बविश्य किसमें है देश का विकास कौन कर सकता है देश को सुरक्षित कौन रख सकता है ये मत्तदान और ये चुनाओ देश का चुनाओं है जी ये कोई उमीद्वारों का चुनाओं नहीं है ये उमीद्वारों का नहीं बलकि देश का चुनाओं है प्रचार अभियान में अपनी पूरी ताक प्रस्धियानूस अचारो प्राणाटागी